मैं कमलेश सर अपने YouTube चैनल EXAM21 में आपका स्वागत करता हूं। इस भाग में हम लोग मुगल बादशाहों की कड़ी में मुगल बादशाह अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। इसके पूर्व हम लोग बाबर और हुमायूं से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख चुके हैं। तो आइए मुगल बादशाह अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखें जो आपके exam Uttar Pradesh JIC lecturer and TGT, PGT अथवा एलटी ग्रेड के एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसके अलावा अन्य एग्जाम में भी ये क्वेश्चंस सामान्य अध्ययन के पेपर में पूछे जाते हैं, तो उन परीक्षाओं के लिए भी यह बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं मुगल बादशाह अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी में अकबर द्वारा बुलंद दरवाजा किस विजय की स्मृति में बनवाया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है खानदेश, ऑप्शन सी है अहमदनगर और ऑप्शन डी है बरार। तो इसका सही आंसर होगा ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह सौ उन्यासी यानी 1579 के महजर का प्रारूप किसने तैयार किया था? ऑप्शन ए है शेख अब्दुल नबी, ऑप्शन बी है शेख मुबारक, ऑप्शन सी है अबुल फजल, ऑप्शन डी है अबुल फैजी। तो इसका सही आंसर होगा बी, शेख मुबारक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शासकों में से किसने राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के चलाए? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपी पीसीएस में भी आ चुका है, आईएएस के प्री एग्जाम में भी यह क्वेश्चन आ चुका है। प्रश्न को एक बार फिर से हम लोग पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित शासकों में से किसने राम सीता के अंकन से युक्त सिक्के चलवाए? तो इसका सही आंसर होगा ए, अकबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके पीजीटी में भी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य का प्रांतों में विभाजन पहली बार किसने किया था? तो क्वेश्चन, मुगल साम्राज्य का प्रांतों में विभाजन पहली बार किसने किया था? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है जहांगीर और ऑप्शन डी है अकबर। तो इसका सही आंसर होगा डी, अकबर। अगला क्वेश्चन है, अपने शासनकाल, अपने शासनकाल के किस वर्ष अकबर ने अपने साम्राज्य को सूबों में विभाजित किया?
ऑप्शन ए है अठारहवें वर्ष, ऑप्शन बी है चौबीसवें वर्ष, ऑप्शन सी है बत्तीसवें वर्ष और ऑप्शन डी है चालीसवें वर्ष। तो इसका सही आंसर होगा बी, चौबीसवें वर्ष। अगला क्वेश्चन है 1605 ईस्वी में 1605 ईस्वी में मुगल सूबों की कुल संख्या कितनी थी? तो 1605 ईस्वी में मुगल सूबों की कुल संख्या कितनी थी? ऑप्शन ए है सत्रह, ऑप्शन बी है बारह, ऑप्शन सी है पंद्रह और ऑप्शन डी है बीस। इसका सही आंसर होगा सी, यानी 1605 ईस्वी जो कह रहा है, यानी मुगल बादशाह अकबर के समय तक, क्योंकि 1605 ईस्वी में मुगल बादशाह अकबर की मृत्यु हुई थी और इसके बाद इसका बेटा यानी पुत्र जहांगीर गद्दी पर बैठा, यानी मुगल बादशाह बना या अगला शासक बना अकबर के बाद। तो अकबर के समय तक मुगल सूबों की कुल संख्या पंद्रह थी। आप ध्यान रखिएगा, कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है और पूछा भी है कि अकबर के समय में मुगल सूबों की कुल संख्या कितनी थी, तो पंद्रह। तब भी आप पंद्रह ही आंसर आपको टिक करना है। अगला क्वेश्चन है, किस मुगल बादशाह के विरुद्ध जौनपुर में फतवा जारी हुआ था? प्रश्न है, किस मुगल बादशाह के विरुद्ध जौनपुर में फतवा जारी हुआ था? ऑप्शन ए है हुमायूं, बी है अकबर, सी है शाहजहां और डी है औरंगजेब। इसका सही आंसर होगा बी, अकबर। मुगल बादशाह अकबर के विरुद्ध जौनपुर में फतवा जारी हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अकबर के विरुद्ध जौनपुर से फतवा जारी करने वाला उलेमा का सदस्य कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीपीसीएस में भी आ चुका है। कौन था? ऑप्शन ए है मुल्ला याजदी, ऑप्शन बी है मिर्जा हाकिम, ऑप्शन सी है अब्दुल नबी, ऑप्शन डी है अब्दुल्ला सुल्तानपुरी। इसका सही आंसर होगा ए, मुल्ला याजदी। मुल्ला याजदी ने जौनपुर से फतवा जारी किया था और यह उलेमा का सदस्य था। अगला क्वेश्चन है, निम्न मुगल शासकों में से किसने सर्वप्रथम तुलादान को, जो हिंदुओं का तुलाभार समारोह था, को स्वीकार किया? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है हुमायूं, ऑप्शन सी है अकबर और ऑप्शन डी है जहांगीर। इसका सही आंसर होगा सी।
अगला क्वेश्चन है, राजा टोडरमल द्वारा किस भू राजस्व व्यवस्था को विकसित किया था? क्वेश्चन है, राजा टोडरमल द्वारा किस भू राजस्व व्यवस्था को विकसित किया था? ऑप्शन ए है बटाई, ऑप्शन बी है जरीब, ऑप्शन सी है कानकूत और ऑप्शन डी है जाप्ती। इसका सही आंसर होगा डी, जाप्ती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित लेखकों में से कौन अकबर का घोर आलोचक था? ऑप्शन ए है बदायूनी, ऑप्शन बी है फैजी सरहिंदी, ऑप्शन सी है मुल्ला दाऊद और ऑप्शन डी है निजामुद्दीन अहमद। इसका सही आंसर होगा ए, बदायूनी। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने फरजंद की उपाधि किसे दी? ऑप्शन ए है बीरबल, ऑप्शन बी है मिर्जा अब्दुल रहीम खान खाना, ऑप्शन सी है मिर्जा मनोहर शेखावत और ऑप्शन डी है राजा मानसिंह। तो इसका सही आंसर होगा डी, राजा मानसिंह। अगला क्वेश्चन है, जैन साधु जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष रहा और जिसे जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया गया था, तो कौन था? ऑप्शन ए है हेमचंद्र, ऑप्शन बी है हरि विजय सूरी, ऑप्शन सी है जीन सेन और ऑप्शन डी है उमा स्वाति। तो इसका सही आंसर होगा बी, हरि विजय सूरी को अकबर ने जगत गुरु की उपाधि से सम्मानित किया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। UP PCS, R O A R, Uttar Pradesh R O A R O और आई एस के एग्जाम में, प्री एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय गोंडवाना अभियान का नायक कौन था? ऑप्शन ए है अता आगा खां, ऑप्शन बी है सरफुद्दीन, ऑप्शन सी है पीर मुहम्मद और ऑप्शन डी है आसफ खां। तो इसका सही आंसर होगा डी, आसफ खां। आपके जीआईसी एग्जाम में भी पूछा गया है, जीआईसी आश्रम पद्धति में भी पूछा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन है, वहदत उल वजूद की अवधारणा जिसे अकबर का समर्थन था का अभिप्राय था। ऑप्शन ए है ईश्वर की एकता, ऑप्शन बी है जाति व्यवस्था का उन्मूलन, ऑप्शन सी है काफिरों का विरुद्ध युद्ध, ऑप्शन डी है इस्लाम की शुद्धता। तो इसमें सबसे सही जो आंसर होगा ए, ईश्वर की एकता, क्योंकि जाति व्यवस्था का उन्मूलन से संबंधित कार्य कोई अकबर द्वारा नहीं किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा कहाँ है? अकबर का मकबरा कहाँ है? ऑप्शन ए है सिकंदरा, बी है अजमेर, सी है दिल्ली और डी है इलाहाबाद। तो इसका सही आंसर होगा ए, सिकंदरा में। अगला क्वेश्चन है, भारत में मनसबदारी प्रथा की उत्पत्ति किसके शासनकाल के साथ संबद्ध की जा सकती है? ऑप्शन ए है अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है चंगेज खान, ऑप्शन सी है तैमूर और ऑप्शन डी है शेर शाह सूरी। तो इसका सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में अकबर की अत्यधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि क्या थी? ऑप्शन ए है कश्मीर, ऑप्शन बी है काबुल, ऑप्शन सी है कंधार और ऑप्शन डी है बलूचिस्तान। तो इसका सही आंसर होगा सी, कंधार। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने किस घटना के स्मरणार्थ फतेहपुर सीकरी की स्थापना की थी? ऑप्शन ए है बाबर द्वारा खानवा विजय, ऑप्शन बी है शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से सलीम के जन्म, ऑप्शन सी है गुजरात की विजय और ऑप्शन डी है हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों की विजय। तो इसमें सही आंसर होगा बी, शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से सलीम के जन्म। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने अकबर को राजपूतों की स्वतंत्रता का प्रथम विजेता कहा है? ऑप्शन ए है कर्नल टाड, ऑप्शन बी है A L Srivastava, option C है श्री राम शर्मा और ऑप्शन डी है बेनी प्रसाद। तो इसका सही आंसर होगा ए, कर्नल टाड। अगला क्वेश्चन है, अकबर द्वारा कौन सा भवन फतेहपुर सीकरी में निर्मित नहीं है? फतेहपुर सीकरी में कौन सा भवन निर्मित नहीं है? ऑप्शन ए है दीवाने आम, ऑप्शन बी है पंचमहल, ऑप्शन सी है दीवाने खास और ऑप्शन डी है शीश महल। तो इसका सही आंसर होगा डी, शीश महल भवन फतेहपुर सीकरी में निर्मित नहीं है।
जबकि दीवाने आम, पंचमहल, दीवाने खास यह भवन है। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए है चार नवंबर पंद्रह सौ छप्पन, ऑप्शन बी है पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन, ऑप्शन सी है छः नवंबर पंद्रह सौ छप्पन, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित बादशाहों में किसने, निम्नलिखित बादशाहों में किसने अमीरुल मोमिनीन की उपाधि धारण की थी? ऑप्शन ए है अकबर, बी है शाहजहां, सी है औरंगजेब एंड डी है बहादुर शाह जफर। तो इसका सही आंसर होगा ए, अकबर। अगला क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रणाली किसके द्वारा आरंभ की गई? ऑप्शन ए है शेरशाह सूरी, ऑप्शन बी है जहांगीर, ऑप्शन सी है अकबर और ऑप्शन डी है बीरबल। तो इसका सही आंसर होगा सी, अकबर द्वारा मनसबदारी प्रणाली प्रारंभ की गई। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने राजपूतों को अपने पक्ष में करने के लिए कौन सी नीति नहीं अपनाई? ऑप्शन ए है विवाह संबंध, ऑप्शन बी है धार्मिक सहिष्णुता, ऑप्शन सी है उच्च पद प्रदान करना और ऑप्शन डी है जीते हुए प्रदेश वापस करना। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि अकबर ने राजपूतों को अपने पक्ष में करने के लिए कौन सी पॉलिसी यानी कौन सी नीति नहीं अपनाई? तो विवाह संबंध अपनाया था अकबर ने, धार्मिक सहिष्णुता का पालन किया था उसने। इसके बाद सी कह रहा है उच्च पद प्रदान करना, तो राजपूतों को वैवाहिक संबंध के पश्चात उच्च पद प्रदान किया था। इसके बाद डी कह रहा है जीते हुए प्रदेश वापस करना, यह सही नहीं है, डी सही नहीं है, तो कौन नहीं अपनाया? तो इसका सही आंसर इसमें होगा डी, जीते हुए प्रदेश वापस करना, ये सही आंसर यही होगा, इसी को नहीं अपनाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसने उलेमा की शक्ति पर प्रतिबंध लगाने के लिए महजरनामा जारी किया था? महजरनामा जारी किया था। ऑप्शन ए है जहांगीर, बी है अकबर, सी है हुमायूं और डी है शाहजहां। इसका सही आंसर होगा बी, अकबर। अगला क्वेश्चन है, अकबर के समय, अकबर के समय शेख मुबारक द्वारा जारी राजाज्ञा में कौन सा कथन सही नहीं है? प्रश्न को एक बार फिर देख लेते हैं हम लोग। अकबर के समय शेख मुबारक द्वारा जारी राजाज्ञा में कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है उलेमा राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। ऑप्शन बी है बादशाह शरीयत को बदल सकता है। ऑप्शन सी है बादशाह उलेमा से ऊपर है। ऑप्शन डी है बादशाह राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। तो इसमें कौन कथन सही नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा ए। ए सही नहीं है, उलेमा राज्य का आध्यात्मिक प्रमुख है। अगला क्वेश्चन है, 1575 ईस्वी में अकबर ने इबादत खाना कहाँ बनवाया था? तो कहाँ बनवाया था इबादत खाना? ऑप्शन ए कह रहा है आगरा, ऑप्शन बी है फतेहपुर सीकरी। तो इसका सही आंसर होगा बी, फतेहपुर सीकरी में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अबुल फजल की हत्या की थी? तो अबुल फजल की हत्या किसने किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके जीआईसी में भी पूछा जा चुका है। ऑप्शन ए है बैरम खां, ऑप्शन बी है हेमू, ऑप्शन सी है वीर सिंह बुंदेला और ऑप्शन डी है उदय सिंह। तो इसका सही आंसर होगा सी, वीर सिंह बुंदेला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम अकबर से गुजरात में व्यापार करने का फरमान प्राप्त किया था? ऑप्शन ए है राल्फ फिंच, ऑप्शन बी है सर थॉमस रो यानी थॉमस रो, ऑप्शन सी है थॉमस एल्डवर्थ और ऑप्शन डी है जॉन मिल्डन हॉल। तो इसका सही आंसर होगा डी, जॉन मिल्डन हॉल ने। अगला क्वेश्चन है, अकबर के दरबार का एक विख्यात हिंदी कवि कौन था? ऑप्शन ए है बीरबल, ऑप्शन बी है अब्दुल रहीम, ऑप्शन सी है राजा भगवान दास और ऑप्शन डी है राजा मान सिंह। इसका सही आंसर होगा बी, अब्दुल रहीम। अगला क्वेश्चन है, चांद बीबी रानी थी, तो चांद बीबी रानी थी कहाँ की? ऑप्शन ए है बीजापुर की, ऑप्शन बी है बरार की, ऑप्शन सी है अहमदनगर की एंड ऑप्शन डी है गोलकुंडा की। तो इसका सही आंसर होगा ए, बीजापुर की। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने सर्वप्रथम दक्षिण भारत के किस राज्य पर आक्रमण किया? तो अकबर ने सर्वप्रथम दक्षिण भारत के किस राज्य पर आक्रमण किया? ऑप्शन ए है बीजापुर, ऑप्शन बी है गोलकुंडा की, ऑप्शन सी है अहमदनगर और ऑप्शन डी है बरार। तो इसका सही आंसर होगा सी, अहमदनगर की। अगला क्वेश्चन है, महजर जारी करने का वर्ष था। तो महजर जारी करने का वर्ष था, ऑप्शन ए है पंद्रह सौ पैंसठ, ऑप्शन बी है पंद्रह सौ उन्यासी, ऑप्शन सी है पंद्रह सौ बयासी एंड ऑप्शन डी है पंद्रह सौ पचासी। तो इसका सही आंसर होगा बी, पंद्रह सौ उन्यासी। अगला क्वेश्चन है, सुलह ए कुल की धारणा आधारित थी। तो सुलह ए कुल की धारणा आधारित थी, ऑप्शन ए है इस्लामी शरीयत पर, ऑप्शन बी है हिंदू धर्म पर, ऑप्शन सी है वह वहदतुल वजूद के सिद्धांत पर और ऑप्शन डी है उपर्युक्त में से किसी पर भी नहीं। तो इसका सही आंसर होगा सी, सुलह ए कुल की धारणा आधारित थी वहदतुल वजूद के सिद्धांत पर। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना की थी। तो अकबर ने मनसब प्रणाली की स्थापना की थी। ऑप्शन ए है 1560, ऑप्शन बी है 1565, ऑप्शन सी है 1575 एंड ऑप्शन डी है 1580। तो इसका सही आंसर होगा सी। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने फतेहपुर सीकरी के इबादत खाना को गैर मुस्लिम विद्वानों के लिए खोला। तो गैर मुस्लिम विद्वानों के लिए कब खोला? ऑप्शन ए है 1575, ऑप्शन बी है 1576, ऑप्शन सी है 1578 में और ऑप्शन डी है पंद्रह सौ उन्यासी में। तो इसका सही आंसर होगा सी, 1578 में। और फतेहपुर सीकरी में इबादत खाने की स्थापना 1575 में हुई थी और अन्य धर्म के लिए यानी गैर मुस्लिम विद्वानों के लिए 1578 में खोल दिया गया या अकबर ने खोलने का आदेश दिया। अगला क्वेश्चन है, राजपूतों के साथ राजपूतों के साथ मेल मिलाप की नीति अपनाने में अकबर का मुख्य उद्देश्य था। तो अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए है राजपूत स्त्रियों से विवाह रचाना, ऑप्शन बी है राजपूत राज्यों को अपने राज्य में मिलाना, ऑप्शन सी है मुस्लिम प्रतिद्वंदियों को पृथक करना, ऑप्शन डी है मुगल साम्राज्य को शक्तिशाली बनाना। तो इसमें सही आंसर होगा डी, मुगल साम्राज्य को शक्तिशाली बनाना। और मुगल साम्राज्य को शक्तिशाली बनाने के उद्देश्य से ही अकबर ने स्त्री, राजपूत स्त्रियों से वैवाहिक संबंध स्थापित किया, राजपूत राज्यों को अपने राज्य में मिलाने का प्रयास किया, राजपूतों से अच्छे संबंध स्थापित करने का प्रयास किया। सबका उद्देश्य एक ही था, मुगल साम्राज्य को शक्तिशाली बनाना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस किले का निर्माण अकबर द्वारा नहीं कराया गया था? ऑप्शन ए है आगरा का किला, ऑप्शन बी है लाहौर का किला, ऑप्शन सी है इलाहाबाद का किला और ऑप्शन डी है दिल्ली का किला। तो इसका सही आंसर होगा डी, दिल्ली का किला अकबर द्वारा नहीं करवाया गया था या अकबर द्वारा निर्माण नहीं करवाया गया था। आगरे के किले का निर्माण करवाया था, इलाहाबाद के किले का निर्माण करवाया था, लाहौर के किले का निर्माण करवाया था, जबकि दिल्ली के किले का निर्माण नहीं करवाया था। तो इसमें सही आंसर होगा डी। तो यह था मुगल बादशाह अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। फिर इसी तरह अगले भाग में हम लोग मिलते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ।